इस वक्त की बड़ी खबर charkhi dadri से आ रही है। आपको बता दें कि charkhi dadri में दिनदहाड़े चली गोलियां। नागोरी गेट निवासी युवक की गाड़ी पर स्टेडियम चौक पर कार सवार युवकों ने की फायरिंग। घायल युवक को charkhi dadri सिविल अस्पताल में करवाया गया भर्ती। charkhi dadri शहर के स्टेडियम चौक के पास नागोरी गेट निवासी युवक की गाड़ी पर दिनदहाड़े हमलावरों ने आधा दर्जन के करीब गोलियां चलाई। हमलावरों ने युवक की गाड़ी को टक्कर मारी व घायल युवक के घर तक हमलावरों ने युवक का पीछा किया। घायल युवक को charkhi dadri के सिविल अस्पताल में भर्ती करवाया गया है। घटना की सूचना मिलने पर पुलिस सिविल अस्पताल पहुंची व घटना के बारे में जानकारी ली। पुलिस द्वारा मामले की जांच की जा रही है। पुलिस कर्मचारियों ने बताया कि घायल युवक के पैर में गोली लगी हुई है। वहीं घायल युवक ने बताया कि हमलावरों को मैं जानता हूं और उसने मेरी पुरानी कोई दुश्मनी नहीं है। पुलिस द्वारा घायल युवक के बयान के आधार पर आगे की कार्यवाही शुरू की है और टीम बनाकर हमलावरों को गिरफ्तार करने की प्रक्रिया शुरू की गई है।
ये लड़का है नागौरी गेट का, तो ये अपनी गाड़ी में अपने दो साथियों के साथ में आ रहा था। तो ये महेंद्रगढ़ झज्जर रोड पर स्टेडियम चौक के पास में उसकी कार के ऊपर दूसरी कार में सवार अमित व एक उसके अन्य साथी ने अपने अन्य साथियों के साथ मिलकर जान से मारने की नीयत से अवैध हथियारों से हमला किया है। इसमें हमने मुकदमा दर्ज कर लिया, तफ्तीश जारी है, टीमें इसमें बना दी गई है। वहाँ से लेके इसके घर तक वो इसका पीछा करते रहे, इसकी गाड़ी को टक्कर भी मारी है, इसके ऊपर फायर किया है। गाड़ी में जो ना गोलियों के निशान, तीन निशान हमें मिले हैं।
कितने फायर हुए हैं टोटल?
तो निशान गोलियों के गाड़ी के ऊपर है और कुछ फायर वैसे भी होने बयान हुए हैं जो शायद गाड़ी में नहीं लगे।
तो इसको चोट लगी
तो इसके पैर में एक जगह चोट आई हुई है जिसका अंदेशा भी इसके गोली लगी है।
जानकार है, पहचानते हैं?
हाँ जी, एक तो अमित है गामड़ी का, एक गोलू है गामड़ी का है।
कोई पुरानी रंजिश है?
ना जी, कोई पुरानी रंजिश नहीं मारे तो इनका गैल कोई रंजिश भी कौन थी, इन्हें खाम में खाम मारी है जी।
कितने फायर चलाए हैं करे?
कम से कम आठ से दस वो लग रहे हैं जी गाड़ी में। पता लगेगा कि गाड़ी में कितने फायर लग रहे हैं, सारे गाड़ी में लगे हैं। उन्होंने अपनी गाड़ी में से चलाए हैं सीधे।
आपको कहाँ पर लगी
पैर में चोट लग रही है जी, गोटे गोटे के नीचे गोली लग रही है मेरा।
है?
अ, गोली।
मेरी गाड़ी मैंने दे दी थाना में, सारी गाड़ी के वो चेक करवा लो।
हाँ।
उस गाड़ी गाड़ी में तो चेक भी है सब की मैं उन्होंने देख रखा है जी।
अ, गाड़ी चलाओ कौन था? आप चला के हैं।
ये झज्जर घाटी है जहाँ से गाड़ी बरामद करी है पुलिस ने।